हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत आपके अपने अपने एक्टिवेट को एक्टिवेट कैसे करें ताकि उस ATM काड को हम यूज करना स्टार्ट कर सकें दोस्तो आज के इस वीडियो को देखते रहें इस वीडियो में आपको दो सबसे आसान तरीके बाद आने जा रहा हूं जिसका यूज करके आप किसी भी बाइंक के नियू ATM काड को एक्टिवेट कर सकते हैं और उसके बाद उस ATM काड को यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं तो आईए दोस्तो देख लेते हैं कि यह कैसे होता है दोस्तो हर एक बाइंक नियू ATM काड को एक्टिवेट करने के दो तरीके प्रोवाइड करती हैं जिन में से जो पहला तरीका है इस तरीके में आपको अपने बाइंक के ब्रांच में जाना होगा और वहाँ पे आपको अपने नियू ATM काड के पिन को रिसीव करना पड़ेगा बेसिकली इसमें क्या होता है कि जब हेड़कॉर्टर से आपके नियू ATM काड को इसू किया जाता है तो वहाँ से उस ATM काड को भेज दिया जाता है आपके दियेवे एडरस में साथ ही आपके उस नियू ATM काड के लिए एक ATM पिन भी इसू होता है जिसको आपके ब्रांच में स को आपका ATM PIN प्राप्त हो जाएगा दोस्तों अगर आपको आपका New ATM Card और आपका ATM PIN दोनों ही प्राप्त हो चुका है तो अब आपको जाना है आपके अपने बैंक के किसी भी ATM में और आपको उस ATM PIN की सहाथा से अपने New ATM Card का यूज करके एक transaction करना है चाहे वह transaction किसी भी तरह का हो सकता है आप अपने जैसे याप वह transaction अपने New ATM Card से कर लेंगे तो आपका New ATM Card एक्टिवेट हो जाएगा और अब आप उस New ATM Card को कभी भी कैसे भी यूज कर पाएंगे लेकिन इस प्रोसेस में प्रोब्लम तब आती है जब हमारा ATM कार्ड तो हमारे पास आ जाता है लेकिन हमारा ATM पिन हम तक नहीं पहुच पाता यह बहुत ज्यादा दिन लग जाते हैं उस ATM को हमारे ब्रांच में पहुचने में साथ ही बहुत सारे बैंकों ने अब नियू ATM कार्ड के लिए ATM भेजना बंद कर दिया है और इस बीच हम अपने उस ATM कार्ड को जब तक एक्टिवेट नहीं करेंगे तब तक यूज नहीं कर पाएंगे तो इस तरह से आपको इस पहले प्रोसेस में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है दोस्तो इन सभी दिक्कतों को खत्म करने के लिए बैंकों ने एक नियू प्रोसेस को फोलो किया है और इस प्रोसेस में आपको किसी भी तरह का वेट नहीं करना है, यही है हमारा दूसरा प्रोसेस, इस प्रोसेस का नाम है ATM Green Pin Generation Process, तो दोस्तों बढ़ते हैं इसके दूसरे तरकी के और आप जान लेते हैं कि यह Green Pin Generation Process क्या है, इससे हम अपने ATM कार्ट को एक्टिवेट कैसे कर सक प्रोसेस में आपको कुछ भी नहीं करना पड़ता, बस अपने New ATM कार्ट के लिए एक पिन जनरेट करना पड़ता है, और जब आपको वह पिन मिल जाएगा, तो उस Green Pin OTP को आपको वेलिडेट करना पड़ेगा, वेलिडेट करने के लिए बहुत सारे चैनल्स होते हैं, उस New ATM कार्ट को कहीं भी कभी यूज़ कर पाएंगे, दोस्तो हर एक बाइंक के Green Pin OTP को जनरेट करने और उसको वेलिडेट करके अपने ATM कार्ट को एक्टिवेट करने का प्रोसेस अलग अलग है, जिनको एक वीडियो में कभर नहीं किया जा सकता है, दोस्तो हमारे इस चैनल साथ ही हमारे website www.explainmebanking.com में लगभग हर एक बाइंक के Green Pin जनरेट करने के और उसके वेलिडेट करके अपने ATM कार्ट को एक्टिवेट करने के प्रोसेस बताय हुए है, तो आप हमारे इस चैनल में जाएं और या फिर हमारे ब्लॉग में जाएं यानकि वेबसाइट में जा मैं इस वेडियो डिस्क्रिप्शन और आइवॉटर देघर हूं आप उनको भी देखक है अपने new ATM कार्ट को एक्टिवेट कर सकते हैं, तो दोस्तो अब आप दोनोई प्रोसेस जान चुके है कि कईसे आप अपने new ATM कार्ट को एक्टिवेट कर सकते हैं, आपको इन दोनों म दूसरे ज़रुवत मन लोगों के मदद करेंगे और हमारे इस वीडियो के बार में या हमारी चैनल के बार में किसी भी तरका सुझाव विस्तावाल हो तो हमारे कमेड़ में के अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ